नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division, senior faculty Hindi, और आज हम लेकर चलते हैं CLASS 9, जो हमने पिछली CLASS में पढ़ा था प्रत्यय, उसी प्रत्यय को हम आज देखते हैं। जो हमें हमने पढ़ा, हमें वो कितना समझ में आया, क्या हम उससे संबंधित प्रश्न हल कर सक पाएंगे। तो देखते हैं कि पिछली CLASS में हमने इनको पढ़ लिया था और आज हम पढ़ते हैं इनके अभ्यास प्रश्नों की ओर चलते हैं बच्चों। तो देखते हैं अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उचित विकल्प चुनिए। नंबर एक, चमकीला शब्द में प्रत्यय है। ऑप्शन आपके सामने है, कीला, ईला, इला और ला। तो सबसे उपयुक्त जो इसका आंसर रहेगा वह बी वाला रहेगा, क्योंकि चमक प्लस ईला चमकीला बनता है। दूसरा है पाठक शब्द में प्रत्यय है क, ठक, अक और आख। तो बच्चों कौन सी धातु से बनता है? पट प्लस अख, क्या बनता है? पाठक। तो ऑप्शन स ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन प्रश्न नंबर तीन देखो आप, बहुत ही अच्छे प्रश्न है, इसमें सेलेक्टेड प्रश्न है। नाविक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय छांटिए। सबसे पहले तो देखना है आपको नाविक कैसे बना। नाविक कौन होता है? नाव को खेने वाला, नाव प्लस एक, नाव को खेने वाला है जो नाविक। तो कैसे बना? नाव प्लस एक, नावी प्लस एक, ना प्लस विक और ना नाव प्लस एक। तो इसमें नाव प्लस एक, ए ऑप्शन सही जाएगा। प्रश्न नंबर चार आपके सामने है, आध्यात्मिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय छांटिए। तो क्या है? आध्यात्मिक प्लस एक, आध्यात्म प्लस एक, आध्यात्मी प्लस एक और अध्यात्म प्लस एक। तो इसका डी ऑप्शन आपका सही होना चाहिए, आध्यात्म प्लस एक। आगे चले बच्चों, फिर हम आगे बढ़े, भूत प्लस एक। तो आपने ये देखा होगा <clears throat> कि जब हम एक प्रत्यय लगाते हैं, जैसे यहां पे लिखा मैंने समाज प्लस एक, ऐसे तो क्या होना चाहिए?
सामाजिक, लेकिन होता क्या है? सामाजिक। अब सामाजिक क्यों होता है? बहुत अच्छा तर्क है कि सामाजिक क्यों होता है। सामाजिक इसलिए होता है कि जब हम एक प्रत्यय को जोड़ते हैं तो शब्द का पहला वो क्या बनता है? अपने दीर्घ रूप में परिवर्तित हो जाता है। जैसे दीर्घ रूप में बच्चों हमने लिखा था स प्लस अ, बना ना स, तो इस अ का दीर्घ रूप हो जाएगा आ, तो बन जाएगा सा। बनेगा नहीं बनेगा? आगे चलें तो इसमें भौतिक ये वाला आप सीधा सीधा फंडा याद रखना, अ आ में बदलता है, फिर ई आई में बदलता है, उ औ में बदलता है। बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। अगला है <clears throat> व्यवहार प्लस एक। व्यवहार प्लस एक के दोनों के संयोग से बना व्यवहारिक, बिल्कुल बना साहब, बना नहीं बना? क्वेश्चन नंबर सेवंथ देखो आप, मानव शब्द में प्रत्यय है, तो मानव शब्द में कौन सा प्रत्यय है? अप्रत्यय है। अब सबसे बड़ा तर्क क्या है कि मानव बना तो कैसे बना, तो देखेंगे अपन, मनु प्लस अ मानव बना है, और यह वेरी इंपॉर्टेंट भी है, बिल्कुल ध्यान रखना है इसका। प्रश्न नंबर एट है, निम्नांकित में से भिन्न प्रत्यय वाला शब्द है। बहुत मैं ऐसे प्रश्नों को वेरी इंपॉर्टेंट कहता हूं, भिन्न प्रत्यय वाला, तो बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या दिमाग लगाना पड़ेगा कि चाचा प्लस एरा चचेरा होता है, आप भी जानते हो। मामा प्लस एरा ममेरा होता है। <clears throat> लुट प्लस एरा लुटेरा होता है, और सांप प्लस एरा सपेरा होता है। होता ही नहीं होता? अब इसमें देखें, चाचा प्लस एरा ये क्या है? संबंधवाचक। मामा प्लस एरा ममेरा संबंधवाचक। सांप प्लस एरा सपेरा संबंधवाचक। जबकि ये क्या है? लुट प्लस एरा, ये क्या है बच्चों? ये तीनों है कौन सा प्रत्यय? तीनों है तद्धित प्रत्यय, और लुटेरा है कृत प्रत्यय। तो तीनों से अलग होने के कारण इसमें सही ऑप्शन क्या रहेगा? लुटेरा। क्वेश्चन नंबर 9 देखो आप, भुलक्कड़ शब्द में प्रत्यय है अक्कड़ प्रत्यय। ये तो आसान प्रश्न है आपके लिए, आ जाएगा।
शरीर प्लस एक संयोग से शब्द बनेगा, क्या बनेगा? अब इसमें सही देखना पड़ेगा ना। एक जोड़ा तो स का तो सा बना दिया, सारी, और छोटी की मात्रा लगेगी शारीरिक, तो कहां पर है? ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलें अपन, इलेवन से चलो अब। इलेवन से है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तन प्रत्यय के योग से बना है? जतन, वेतन, पुरातन और पतन। पुरातन बना है, पूरा प्लस तन, पुरातन। अगला है, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय नहीं है? गहरा प्लस आई गहराई, पठ प्लस आई पढ़ाई, लिख प्लस आई लिखाई और नाई में नहीं है, नाई में कोई प्रत्यय नहीं है। थर्टीन तो देखिए आप, निम्नलिखित में से प्रत्यय का चुनाव कीजिए जो लुट के साथ लगाकर उसे संज्ञा शब्द में बदल सके। तो क्या लिखेंगे अपन? एरा, संज्ञा शब्द में बनाए लुट प्लस एरा लुटेरा, एरा बनेगा इसमें, बिल्कुल बनेगा। फोर्टीन पे चले, बहुत अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय हरित के साथ लगकर भाववाचक संज्ञा का अर्थ देगा? कौन सा? हरित प्लस ईमा, हरितिमा। बिल्कुल अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा सुंदर प्रश्न है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। एक प्रत्यय से निर्मित, तो इसमें तो क्या बनेगा? न्याय प्लस एक, न्यायिक, अधिक, ऐतिहासिक, शैक्षणिक, तो बच्चों अधिक में नहीं है, बिल्कुल। फिर है सिक्सटीन नंबर का प्रश्न है, पनीला, पनीला में प्रत्यय है तो इसमें पान प्लस ईला हो जाएगा, बनेगा नहीं बनेगा? आगे चले अपन, आगे चले तो पनीला के बाद अपन आ गए यहां पर, क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कृपालु। तो कृपालु में शब्द और प्रत्यय अलग करना है, कृपा प्लस आलू, सी ऑप्शन बनेगा बच्चों। ये समझ में आ गया आपको? मरियल, तो इसमें मर प्लस ईयल, मरियल बन जाएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। बच्चों घबराहट, घबरा प्लस आहट, कौन सा बनेगा? A option. तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन वापस से रिपीट हो गया दूसरे तरह से, शरीर प्लस एक शारीरिक बन जाएगा। बुलावा में मूल शब्द बुला प्लस आवा, बुल प्लस आवा बन जाएगा बुलावा, बना नहीं बना? तो इसी तरह के प्रश्न आपको हल करना है, बिल्कुल अच्छे प्रश्न है। देखो आप, क्वेश्चन नंबर टू देखो आप, बहुत ही अच्छा नंबर एक प्रश्न है। देखो आप इसमें विनम्रता, उपसर्ग क्या है? वी, मूल शब्द क्या है? नम्र, प्रत्यय क्या है? ता। तो इसमें उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय तीनों हैं। अकल्याणकारी, अ उपसर्ग है, कल्याण मूल शब्द है और कारी प्रत्यय है। सुलभता, सुलभ प्लस ता, सुलभता। ना लायक प्लस ई, नालायकी। दुष साहस और प्लस ई, दुस्साहसी। इसका क्या बनेगा बच्चों? अभिमानी का अभि प्लस मान प्लस ई, अभिमानी। बना नहीं बना? तो ऐसे ही आपको बनाना है अप प्लस मान प्लस इत, अपमानित। उप देश प्लस अक, उपदेशक। आगे है वी कल ता, फिर है सफल, या सफल ही करो, इसमें प्रत्यय उपसर्ग नहीं लगाएंगे। सफल प्लस ता, परि प्लस श्रम प्लस ई, कु कर्म प्लस ई, उन तिश प्लस वा, वहां भी एक प्रत्यय है, ये ध्यान देना आप। आगे चले, निर भय प्लस ता, निर्भरता। बना नहीं बना? तो ये इस तरह से प्रत्यय आपके बनते हैं। और भी है क्या इसमें? देखो आप, और भी बना लेते हैं। यहां पर आ गए थे पर तंत्र प्लस ता, सत जन प्लस ता, सु, वास, इत। प्र प्लस गति प्लस शील। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं। यदि इनकी प्रैक्टिस की जाए अच्छी तो मेरा मानना है कि ऐसा कोई सा भी टॉपिक नहीं है जो आपके लिए कठिन हो। सम प्लस मान प्लस अनीय और अंतिम है दुर प्लस भाग्य और प्लस पूर्ण, दुर्भाग्यपूर्ण। ठीक है, इतने सारे प्रत्यय अपन ने पढ़े, उदाहरण किए, प्रत्यय क्या होते हैं सारे पढ़े। तो बच्चों फिर ये एक्सरसाइज आपके लिए है, तो आप इनको हल करके देखना। तो आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। बहुत अच्छा अभ्यास किया, बहुत रुचि के साथ आपने पढ़ा और समझा। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट CLASS में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।